Dear student, welcome to my channel. आइए इस वीडियो में प्रश्नावली 13.1 के क्वेश्चन नंबर 3 को सोल्व करते हैं और इसके पहले क्वेश्चन का सोल्यूशन हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 3 को पढ़िए। कह रहा है कि किसी आयताकार हॉल के फर्श का परिमाप दो अढ़ाई सौ मीटर है, ठीक है। किसी आयताकार हॉल के फर्श का परिमाप अढ़ाई सौ मीटर है। यदि 10 रुपये प्रति मीटर स्क्वायर की दर से चारों दीवारों पर पेंट कराने की लागत 15,000 रुपये है, तो इस हॉल की ऊंचाई ज्ञात कीजिए, ठीक है। देखिए एक आयताकार हॉल है, समझ लीजिए कि आपका घर है, ठीक है। तो घर का नीचे वाला का नीचे वाला फर्श जो होता है उसका परिमाप दिया हुआ है। और देखिए यहाँ पे 10 रुपये प्रति मीटर स्क्वायर पर 10 रुपये प्रति मीटर स्क्वायर की दर से चारों दीवार पर पेंट कराया है आपने, तो उसका टोटल खर्चा हुआ है 15,000 रुपया। तो कह रहा है कि उस हॉल की ऊंचाई क्या है, ये निकालने के लिए कह रहा है, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को क्या करेंगे, सबसे पहले क्या करना है आपको, देखिए आयताकार हॉल के फर्श का परिमाप दिया हुआ है, ठीक है, और टोटल खर्चा दिया हुआ है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे इसको समझना है, ठीक है। तो इस बार इस क्वेश्चन को थोड़ा सा अलग टाइप के बनाना है। यहाँ पे चारों डिब देखो हिंट में दे दिया है कि चारों डिब्बों का जो क्षेत्रफल होगा वो पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा, पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा, सही है। चारों मतलब कि चारों दीवारों का जो क्षेत्रफल होगा वो पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल के बराबर होता है, आप ऑलरेडी जानते ही हैं। चलिए तो आइए क्वेश्चन को हम सोल्व करते हैं कैसे बनेगा, ठीक है। तो सबसे पहले मान लेते हैं कि ये आपका एक आयताकार घर बना लीजिए, ठीक है, ठीक है। इस फिगर, फिगर बनाना भी जरूर, बनाना, बना भी सकते हैं, नहीं भी बना सकते, कोई दिक्कत कोई ज़रूरी नहीं है। बना लेंगे तो थोड़ा सा समझ में अच्छी तरह से आएगी। देखिए ये मान लेते हैं कि मेरा आयताकार है ना, आयताकार ये नीचे का क्या, नीचे का फर्श क्या है, आयताकार है, आयत है, ठीक है। और ये क्या है आपका हॉल हो गया, तो हॉल हो गया जिसकी ऊंचाई मान लेते हैं कि एच है और एक लंबाई होती है, ये ब्रेथ होती है, होती है ना। चलिए ठीक है। अब यहाँ पे लंबाई और ब्रेथ नहीं दिया हुआ है, बल्कि एक आयताकार हॉल के फर्श का पर, इसका परिमाप दिया हुआ है। तो सबसे पहले बताओ इसका परिमाप जो होता है वो क्या होता है। तो यहाँ पे लिख लेंगे हम लोग, माना कि हमको निकालना है ऊंचाई, है ना, तो मान लेते हैं कि माना कि हॉल, हॉल की ऊंचाई कितनी है, हॉल की ऊंचाई मान लेते हैं कितना है, ऊंचाई एच है, ठीक है, एच मान लिया हमने, ठीक है। और लंबाई चौड़ाई तो आपको ऑलरेडी पता ही है क्या है, लंबाई कितना माना है, लंबाई आपका, लंबाई मान लेते हैं कि यहाँ पे एल है, और चौड़ाई क्या है, चौड़ाई कितना है, चौड़ाई आपका बी है, सब मान लिया हमने, ठीक है। सबको हम लोग क्या मान लेते हैं, मीटर में मान लेते हैं। क्या मानते हैं, इसको भी मीटर मान लिए, इसको भी मीटर मान लिए, इसको भी मीटर मान लिए, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। चलिए और देखिए आयताकार फर्श के यहाँ पे परिमाप इसका दिया, परिमाप तो नीचे वाला बताओ आयताकारी फर्श है तो फर्श का परिमाप क्या होगा बताइए, फॉर्मूला बताइए। तो फर्श का परिमाप, फर्श कैसा है, फर्श सिंपल आयत है, तो फर्श का परिमाप क्या होता है, मतलब आयत का परिमाप होता है two into L plus B, यही ना होता है, two into L plus B. तो फर्श का परिमाप दिया हुआ है कितना, two into L plus B, ये किसके, और फर्श का परिमाप किसके बराबर है, अढ़ाई सौ के बराबर है। तो अढ़ाई सौ बराबर two into L plus B लिख दिया गया, समझ रहे हैं। चलिए अब यहाँ से आपको एल प्लस बी का वैल्यू निकल जाएगा, कैसे, दो से इधर भागा कर दोगे तो अढ़ाई सौ बटा दो हो गया, और इधर हो गया एल प्लस बी, समझ रहे हो, इसी से काटोगे तो एक सौ पच्चीस से कट गया। तो यहाँ से एक रिजल्ट आया कि लंबाई प्लस चौड़ाई का जोड़, लंबाई और चौड़ाई का जोड़ कितना हो गया एक सौ पच्चीस, दोनों को मिला के एक सौ पच्चीस हो गया, ठीक है। चलिए तो समझ गए। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से आपको पता है कि पहले क्षेत्रफल पता करते हैं दीवार का, है ना, दीवार का क्षेत्रफल, चारों दीवार का क्षेत्रफल कितना हुआ होगा पहले वो पता कर लेते हैं, ठीक है। चलिए तो चारों दीवार का क्षेत्रफल क्या होता है, फॉर्मूला आपको पता ही होगा, तो यहाँ से लिख सकते हैं चारों दीवारों का क्षेत्रफल, पहले पता कर लेते हैं क्षेत्रफल, चारों दीवारों का क्षेत्रफल जिस पे पुताई किया गया है, सफेदी किया गया है, है ना, यही कह रहा है ना, पेंट किया गया है, सॉरी पेंट किया गया है। तो चारों दीवारों का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, फॉर्मूला आप जानते हैं, two into L plus B गुणे एच, यही ना होता है। तो देखिए यहाँ पे ये आपको निकालने की जरूरत है था भी नहीं, और इसको हम एक और फॉर्मूला बताए थे कि इसको बोलते हैं फर्श की, फर्श की, ये देखो ये क्या है, ये फर्श की क्या हो गया, ये फर्श का परिमाप हुआ कि नहीं, तो डायरेक्ट यहाँ से फर्श का परिमाप दिया हुआ था, तो यहाँ पर अढ़ाई सौ और गुने एच आप लिख सकते थे। तो चारों दीवारों का क्षेत्रफल अढ़ाई सौ गुने एच ये मीटर स्क्वायर हो गया, ठीक है। आप इसको नहीं भी निकालते, यहाँ पे ये निकालने की जरूरत नहीं था, ये नहीं भी निकालते तो कोई दिक्कत नहीं था, ठीक है, इसको निकालने की कोई ज़रूरत नहीं था, ठीक है। यहाँ से आपका ये हो गया अढ़ाई सौ एच हो गया, ठीक है, यहाँ से अढ़ाई सौ एच मीटर स्क्वायर क्षेत्रफल हो गया चारों दीवार का, ठीक है। अब हम अब निकालते थे कि कुल खर्चा कैसे निकालते थे बताइए, तो कुल खर्चा निकालते थे ये, ये क्षेत्रफल में दर को गुना करके कुल क्षेत्रफल निकालते थे, है ना। कुल क्षेत्रफल जो होता है तो मतलब कि जब आप इसके पहले क्वेश्चन बनाए थे कुल खर्च बराबर क्या लिखते थे, जैसे लिखते थे खर्च बराबर, है ना, कुल खर्च बराबर क्या लिखते थे, खर्च बराबर लिखते थे क्षेत्रफल, है ना, पेंट की क्षेत्रफल, पेंट की गई क्षेत्रफल, पेंट की गई क्षेत्रफल, ठीक है, पेंट की गई क्षेत्रफल गुने दर, यही तो लिखते थे, है ना, पेंट की गई क्षेत्रफल गुने दर। तो यहाँ पे आपको क्या कर रहा है कि पेंट की गई क्षेत्रफल जो यहाँ से हमको निकाल लेना है, ठीक है। तो कितना पेंट किया गया है, तो पेंट की गई, पेंट की गई दीवारों का क्षेत्रफल, दीवारों का क्षेत्रफल, दीवार दिया हुआ था तो दीवारों का क्षेत्रफल बराबर कुछ नहीं है, टोटल जो खर्चा हुआ है पंद्रह हजार, पंद्रह हजार में, ठीक है, कितना से दर कितना है, देखिए दर देख सकते हैं, दर आपको दिया हुआ है दस रुपये प्रति मीटर स्क्वायर से, दस रुपये प्रति मीटर स्क्वायर के दर से, तो दस से भागा दे दीजिएगा, ठीक है, तो आपका क्या हो जाएगा कुल खर्चा, तो यहाँ से पता चल जाएगा दस से दस कट गया, मतलब कि क्षेत्रफल कितना है पंद्रह सौ मीटर स्क्वायर। चारों दीवारों का क्षेत्रफल जो हुआ होगा वो पंद्रह सौ मीटर स्क्वायर के बराबर हुआ होगा। और यहाँ से हम फार्मूला से निकाले हैं कि चारों दीवारों का क्षेत्रफल दो सौ पचास एच है, तो क्या ये दोनों बराबर हो जाएगा, तो बराबर हो जाएगा। तो प्रश्नानुसार लिख देंगे, प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार लिख देंगे हम, यही जो चारों दीवारों का क्षेत्रफल आया है दो सौ पचास एच बराबर पंद्रह सौ के बराबर लिख देंगे, ठीक है। अब यहाँ से आप एच निकाल लोगे तो एच निकल जाएगा आसानी से, तो डेढ़ सौ बटा अढ़ाई सौ कर लो, एक जीरो से एक जीरो कर लो, आइए छः टाइम कट गया तो बताओ छः हो गया। डेट इज इस हॉल का है ना, तो हॉल का ऊंचाई कितना हो गया, डेट इज हॉल का ऊंचाई, ऊंचाई जो हो गया छः मीटर, ये आपका उत्तर हो गया। बात समझ में आई। क्वेश्चन थोड़ा सा पेचीदा लग रहा था लेकिन बहुत आसान है। देखो करना है क्या, टोटल खर्चा रहेगा और दर रहेगा, तो पहले क्षेत्रफल निकालेंगे कितना क्षेत्रफल में पेंट किया गया है। देखो हमने पेंट कर दिया भागा देकर, और वही क्षेत्रफल एगो फार्मूला से चारों दीवारों का क्षेत्रफल जो फार्मूला होता है उस पर रख के हम निकाल लिए, ऊंचाई आसानी से आपका निकल गया, ठीक है। आई होप ये क्वेश्चन समझ गए होंगे, और हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.